Hello friends, welcome to my channel. तो आज की Recipe बिल्कुल चटपटी सी लौकी चना दाल की सब्जी की Recipe है। बहुत ही सिंपल मसाले से और आसान तरीके से बनाएंगे, जिससे ये हर किसी के लिए बनाना बिल्कुल आसान हो जाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए चना दाल। तो यहाँ पे मैंने आधा कप चना दाल लिया है, जिसे दो तीन घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया था। और ये देखिए अब ये सॉफ्ट हो गई हैं। और इसके साथ ही चाहिए हमें लौकी। तो मैंने यहाँ पे ये बड़ी लौकी थी तो मैंने आधी लौकी ली है और इसको हमें छील लेना है। बिल्कुल फ्रेश लौकी है ये, इसमें बीज नहीं होने चाहिए, बीज बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। अगर आपकी लौकी में बीज हैं तो आप उन्हें हटा दीजिएगा, डिस्कार्ड कर दीजिएगा बिल्कुल ही। और अब देखिए कितनी फ्रेश लौकी है, बिल्कुल भी बीज इसमें है नहीं। अब हमें इसे कर लेना है कट। तो बहुत ज़्यादा बारीक नहीं कट करेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा मोटे पीसेस रखेंगे, मीडियम पीसेस में इसको हम कट कर लेंगे। अच्छा, चना दाल को भिगोना बहुत ज़रूरी है क्योंकि दाल को पकने में ज़्यादा समय लगता है और लौकी को पकने में कम। तो इसके लिए अगर आप दाल को भिगो देंगे तो वो बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी और फिर हमें उसे पकाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इससे आप लौकी और दाल को साथ में पका सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने भीगी हुई दाल डाल दी है कुकर में और जो लौकी हमने कट करके रखी थी उसे भी धोकर अच्छे से डाल देंगे इसमें। और इसके साथ ही इसमें जाएगा पानी। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ गिलास पानी डाला है और इसमें डालेंगे हम नमक। तो यहाँ पे मैंने दो टीस्पून नमक डाला है, यानी जो दो छोटे वाले चम्मच होते हैं ना, वो दो चम्मच हमने इसमें नमक डाल दिया है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक टेबल स्पून हम डालेंगे इसमें ऑयल, कोई सा भी Cooking ऑयल। ऑयल डालने से जब हम कुकर में प्रेशर आएगा, उसमें सीटी आएगी, तो जो कई बार होता है ना कि कुकर गंदा हो जाता है, पानी निकलता है, वो बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इसलिए आप ऑयल ज़रूर डालें। और अब हम इसका लिड लगा देंगे कुकर का और गैस पे चढ़ा देंगे और तीन सीटी आने का वेट करेंगे। तीन सीटी में हमारी दाल बहुत ही अच्छे से पक जाएगी, दाल बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी और लौकी जो है वो ओवर कुक नहीं होगी। तो बस तीन सीटी ही लगानी है, इससे कम मत लगाइएगा और इससे ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो तीन सीटी आ चुकी है, गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और प्रेशर रिलीज़ होने का वेट करेंगे। और अब आप देख लीजिए एकदम लिड हमारी एकदम क्लीन है, बिल्कुल भी पानी बाहर निकल के नहीं आया है। तो ये तेल डालने का ये फ़ायदा होता है। तो अब प्रेशर रिलीज़ हो गया है, लिड हटाएंगे और ये देखिए अब हम चेक कर लेंगे अपनी दाल और लौकी को। तो एक बार मिक्स कर देंगे और ये देखिए पहले हम लौकी को चेक करेंगे। तो यहाँ मैं स्पून से कट करके दिखा रही हूँ, बहुत ही आराम से कट हो रही है, बहुत ज़्यादा यानी कि गली नहीं है। और दाल देख लेते हैं, दाल भी बहुत ही अच्छे से मैश हो रही है। तो बिल्कुल ही दोनों परफेक्ट पक चुके हैं। अब हम इसमें फाइनल जो हमारा तड़का है वो लगाएंगे, जिससे हमारी सब्जी जो है बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी। तो तीन टेबल स्पून ऑयल लिया है, ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा एक चुटकी हींग डालेंगे, एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा के तड़कते ही हम इसमें डाल देंगे एक छोटा साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ।
डाल के इसमें मिक्स करेंगे और साथ ही डालेंगे इसमें हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च को लंबा लंबा कट कर लिया है, बस बीच से चीरा लगा दिया है। हरी मिर्च डालेंगे, हल्का सा इसको सौते करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। आप पेस्ट की जगह अदरक लहसुन को बारीक काट कर भी इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है अदरक लहसुन का। तो बस इसे हम हल्का सा पका लेंगे, हल्का सा जैसे ही प्याज का कलर चेंज हो जाए तब हम इसमें हम डालेंगे टमाटर। तो ये देखिए प्याज का कलर लगभग चेंज हो गया, हल्का ब्राउन हो गया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालते ही इसमें कुछ स्पाइसेस जाएंगे, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ ही थोड़ा सा नमक डाल देंगे। ध्यान रहे नमक हमने दाल में पकते टाइम, उबालते टाइम भी डाला था। अब सबको मिक्स करके इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले हमारे जले ना, और इसे मिक्स करके कवर करके हम इसे पकाएंगे। तो लिड लगा देंगे हम इसमें। इससे क्या होगा, टमाटर हमारे बहुत जल्दी गल जाएंगे और मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे। तो पाँच मिनट के लिए हम इसे कवर करके पकाएंगे। पाँच मिनट बाद देखिए टमाटर गल गए हैं और मसाले भी अच्छे से पक गए हैं, ऑयल रिलीज़ हो गया है। हल्का सा इसे स्पैचुला से इस तरह से मैश कर देंगे और जिससे कि थोड़े बहुत अगर टमाटर के पीसेस रह गए हों तो वो भी मैश हो जाएं। अब हमने जो उबाल के रखा था लौकी और दाल, उसको यहाँ पे डाल देंगे। तो इसको डालने के बाद एक बार मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसे भी कवर करके पकाएंगे। तो बस दस मिनट के लिए पहले कवर करके पकाएंगे, फिर पाँच से सात मिनट के लिए बिना कवर किए पकाना है। इससे हमारी दाल बहुत ही अच्छे से, कवर करने से क्या होता है कि जो फ्लेवर हैं हमारे मसालों के वो दाल में, लौकी में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएंगे। और ये सब्जी हम बहुत ही सिंपल और कम मसालों के साथ बना रहे हैं, लेकिन बहुत ही चटपटी बनती है। अब हम इसमें लास्ट में डाल देंगे गरम मसाला। तो यहाँ मैंने आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल दिया है। इसे मिक्स करके पाँच मिनट के लिए इसे और पका लेंगे। तो पाँच मिनट के बाद हमारी सब्जी बिल्कुल तैयार है। हम हरा धनिया से इसमें डाल देंगे, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। सब्जी की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, पतली या गाढ़ी। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब हम इसकी सर्विंग कर लेंगे। तो बहुत ही चटपटी सी, बहुत ही सिंपल तरीके से बनकर हमारी मसाला lauki chana dal की sabji बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छी लगती है। जो बच्चों को लौकी नहीं पसंद है ना, आप उन्हें भी खिलाइए, बहुत ही शौक से खाएंगे। आप इसे चपाती के साथ खाइए या राइस के साथ, सबके साथ ही बहुत ही अच्छी लगती है। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये Recipe पसंद आई है। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये Recipe कैसी लगी। एंजॉय।